بژی کوردستان، بژی کوردستان،
नमस्कार, ये तस्वीरें ईरान की है। बीती रात ईरान के दर्जनों शहरों में यू एस ए की जीत का जश्न मना। जी हां, ईरान के दुश्मन नंबर एक यू एस ए यानी अमेरिका की जीत का जश्न। और हारा कौन? खुद ईरान। यानी बीती रात ईरान के दर्जनों शहरों में ईरान की हार और अमेरिका की जीत का जश्न मनाया गया, आतिशबाजी हुई।
بژی کوردستان، بژی کوردستان،
है ना मामला थोड़ा अजीब और दिलचस्प। पूरा मसला क्या है हम आपको बताएंगे। दरअसल कतर में फीफा वर्ल्ड कप यानी फुटबॉल वर्ल्ड कप इस दौरान जारी है। उसके एक मैच में बीती रात यू एस ए ने ईरान को एक जीरो से हरा दिया। इसके बाद ईरान में क्या हुआ? उसके बाद बीती रात ही ईरान के मध्य रात्रि ईरान के दर्जनों शहरों में जीत का जश्न मनाते हुए लोग नजर आए। न सिर्फ तेहरान में बल्कि दूर दराज के इलाकों में भी अलग अलग शहरों में, दर्जनों शहरों में कुछ इसी तरह की तस्वीरें नजर आई जहां पर लोग आतिशबाजी करके ईरान की हार का जश्न मना रहे हैं।
بژی کوردستان، بژی کوردستان.
लोग सड़कों पर उतर आए, लोग जाम लगाकर अपनी गाड़ियां निकाली, जाम लगाया और अपने हॉर्न बजाते हुए ईरान की जीत हार का जश्न मनाया। लेकिन क्यों? दरअसल हम जानते हैं कि हाल ही में ईरान में महिलाओं के अधिकारों को लेकर एक आंदोलन छिड़ा हुआ है, जी जिसके जिसके बाद ईरान की कट्टरपंथी मुल्ला सरकार के खिलाफ एक जबरदस्त माहौल बनाया बना हुआ है। लोग इस सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए हर तरीके से आमादा है। ये दिलचस्प इसलिए भी है क्योंकि इसी ईरानियन फुटबॉल टीम में अपने पहले मैच से पहले अपने ईरानियन नेशनल एंथम को गाने से मना कर दिया था, गुनगुनाने से मना कर दिया था, क्योंकि उस वक्त ईरानियन फुटबॉल टीम ने अपने इन आंदोलनकारी महिलाओं के अधिकार के समर्थन में एक अपना एक तरह का विश्वास जताया था, अपना समर्थन जताया था। लेकिन इसके बावजूद भी लोग ईरानियन फुटबॉल टीम को अपनी इस्लामिक कट्टरपंथी सरकार के साथ जोड़कर देख रहे हैं। जाहिर तौर पर वो ईरान की सरकार का ही सिंबल है, लिहाजा उस सिंबल की हार पर लोग जीत का जश्न मना रहे हैं। जाहिर है वो जानते हैं कि इसी से एक जबरदस्त करारी चोट पहुंचेगी कट्टरपंथी सरकार पर, और एक स्टेटमेंट, मजबूत स्टेटमेंट की तरह ये जो जश्न है यू एस ए की जीत का, वो सामने नजर आएगा और उसका असर इस बड़े आंदोलन में निश्चित तौर पर देखने को मिलेगा। उसी का नतीजा है कि लोग अब ईरान की फुटबॉल टीम को भी सरकार के साथ जोड़कर उसकी हार का जश्न मना रहे हैं। हुआ भी यही, जैसे ही यू एस ए ने हराया, जो कि खुद ईरान का दुश्मन नंबर एक माना जाता है, यू एस ए ने जब ईरान को हराया तो उसके बाद न सिर्फ तेहरान में बल्कि दर्जनों शहरों में जमकर आतिशबाजी हुई, जश्न मनाया गया। ये तस्वीरें तेहरान की देखी, जहां पर घरों से नारेबाजी की, जश्न की आवाजें आ रही है। इसके अलावा तेहरान की सड़कों पर भी बीती रात दो बजे, तीन बजे यानी देर रात लोग सड़कों पर गाड़ी निकालकर निकले और सड़कें रोड आ, कारों से जाम कर दी। जगह जगह पर, चौक पर, सड़कों पर लोग इकट्ठा हुए, नौजवान इकट्ठा हुए, नारेबाजी की और जश्न मनाया ईरान की हार का। ना सिर्फ तेहरान में बल्कि जो साउथ ईस्ट का इलाका है, यानी पाकिस्तान से लगने वाला सिस्तान बलूचिस्तान का इलाका है, वहां पर दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्र में भी जो लोग हैं वो ईरान की हार के लिए डांस करते नजर आए। देखिए, इसके अलावा अगर हम ईरान के नॉर्थ वेस्ट के इलाकों की बात करें, यानी कुर्दिस्तान, जंजान, जो केरमानशाह, इन प्रोविंसेस में भी अलग अलग शहरों में हमने देखा कि यहां पर आ, जबरदस्त नजर आए। खासतौर पर जो आ, कुर्दिस्तान की राजधानी है सनंदाज, सनंदाज में जबरदस्त आतिशबाजी हुई, लोग सड़कों पर उतर आए, उन्होंने जमकर डांस किया, सरकार के खिलाफ नारेबाजी की, यू एस ए की जीत का जश्न मनाया। देखिए, इसके अलावा बुकान, केरमानशाह, जंजान, सिस्तान बलूचिस्तान, कमरियान और तमाम अलग शहरों में हमें कुछ इसी तरह की तस्वीरें नजर आई। या तो लोग आतिशबाजी कर रहे थे, या लोग सड़कों पर गाड़ी निकालकर रोड जाम कर रहे थे, हॉर्न के साथ मस्ती कर रहे थे, या फिर सड़कों पर नौजवान इकट्ठा होकर नारेबाजी कर रहे थे, डांस कर रहे थे, या फिर कहीं कहीं जो आगजनी है, जो सरकारी प्रॉपर्टी है, गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी, उनको जलाकर भी उन्होंने जश्न मनाया। ये तस्वीरें अपने आप में बताती हैं कि इस वक्त ईरान के हालात क्या हैं। पंद्रह सितंबर को ईरान की मोरालिटी पुलिस ने एक आ, एक लड़की माशा अमीनी की हत्या कर दी थी पीट पीट कर, क्योंकि उसने सही तरीके से अपना हिजाब नहीं पहना था, बाल खुले थे, लिहाजा मोरालिटी पुलिस ने उसको पकड़ा, उसके साथ ज्यादती की और इस मारपीट में माशा अमीनी की जान चली गई। उसके बाद ईरान के अलग अलग शहरों में महिलाओं के अधिकार के लिए एक ऐसा आंदोलन छिड़ा हुआ है जो कि उन्नीस सौ उनासी के बाद पहली बार, यानी लगभग चालीस बयालीस साल बाद ईरान पहली बार देख रहा है। और इस बार ईरान की खमैनी इस्लामिक कट्टरपंथी सरकार हिली हुई है। और ना सिर्फ ये जो विरोध प्रदर्शन है या ना सिर्फ तेहरान में हो रहे हैं, ये खासतौर पर सुन्नी बहुल इलाकों में हो ज्यादा हो रहे हैं, खासतौर पर जो सिस्तान बलूचिस्तान का इलाका है, जहां पर पाकिस्तान से सटा हुआ इलाका है, यहां इस प्रोविंस में सुन्नी बहुल इलाके आ, लोग हैं, बहुत बहुत आयत संख्या में रहते हैं। दूसरा जो आ, नॉर्थ वेस्ट का इलाका है, अलग अलग प्रोविंसेज है, Kurdistan, East Azerbaijan, West Azerbaijan, Kermanshah, Zanjan, Gilan, Hamadan, Ardabil, इन प्रोविंसेस में भी बड़ी संख्या में सुन्नी रहते हैं। यहां पर भी जबरदस्त प्रदर्शन हो रहा है। संदेश साफ है कि भाई अब महिलाओं के अधिकारों के लिए जो लोगों ने आंदोलन शुरू किया है अब वो उसे पीछे हटने वाले नहीं है। मामला हाथ से निकल चुका है कट्टरपंथी सरकार के, और लोग अब अपने आप को एसोसिएट कर रहे हैं हर एक तरीके से। वो नाफरमानी कर रहे हैं, सिविल डिसोबीडियंस में हिस्सा ले रहे हैं, महिलाएं अब हिजाब नहीं पहन रही हैं, खुलेआम वो सड़कों पर निकल रही है, मारपीट कर रही हैं, जो जगह जगह आंदोलन के लिए रैलियां निकाली जा रही हैं, प्रदर्शन हो रहे हैं। सरकार पूरी कोशिश कर रही दबाने की, लेकिन इस बार नाकामयाब है ईरानियन सरकार। हम सब जानते हैं कि उन्नीस सौ उन्यासी में रजा पहलवी की राजशाही को हराकर खुमैनी की कट्टरपंथी जो इस्लामिक ग्रुप थे उन्होंने लेफ्टिस्ट ग्रुप के साथ मिलकर एक आंदोलन खड़ा किया था और उसके बाद सत्ता पर कब्जा कर लिया था उन्नीस सौ उन्यासी में। उसके बाद खुमैनी की सरकार आई और अलग अलग बाद में राष्ट्रपति बदलते चले गए, लेकिन खुमैनी की सत्ता भी बनी हुई है। और जो आ, जो इस्लामिक शरिया लॉ है वो ईरान में लागू है। महिलाओं के अधिकार हमेशा के लिए खत्म कर दिए गए, उनको बुर्कों के अंदर, हिजाब के अंदर बंद कर, कर दिया गया, उनको दोयम दर्जे का, उनको उनके तमाम स्वतंत्रता के अधिकार छीन लिए गए। ईरान पहले ऐसा नहीं था। इस तस्वीर को देखिए, यह तस्वीर आ, ये तस्वीर उन्नीस सौ तेईस की है। उन्नीस सौ तेईस में आ, ये एक बड़ा महिलाओं के अधिकारों के लिए ग्रुप था जो कि महिलाओं के अधिकारों के लिए काम करता था। उनकी पोशाक देखिए, उन्नीस सौ तेईस की तस्वीर है, आपको मॉडर्न लिबास में नजर आएंगी ईरानियन वुमेन। उसके बाद उन्नीस सौ उन्यासी तक महिलाओं के अधिकार के लिए महिलाओं को पूरी स्वतंत्रता थी, खुली छूट थी, पूरा मॉडर्न हुआ करता था ईरान। महिलाओं की तस्वीर को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन उसके बाद जो इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ, सो कॉल्ड रेवोल्यूशन हुआ, जब सत्ता कट्टरपंथियों के हाथ में आई तो वहां पर शरिया कानून लागू कर दिया गया, महिलाओं के अधिकार छीन लिए गए। बहरहाल चालीस बयालीस साल बाद फिर से ईरान जागा है और उसके बाद ये तस्वीरें आपके सामने हैं। आज अपनी ही फुटबॉल टीम की हार का जश्न मना रहा है ईरान, और ये सिर्फ कोई एक इलाके में नहीं हो रहा, ये ईरान के हर एक इलाके में हो रहा। कम से पंद्रह से अठारह शहरों में बीती रात ऐसे जश्न की तस्वीरें सामने आई हैं, और खासतौर पर तेहरान में,
بژی کوردستان! بژی کوردستان!
जो कि ईरान की राजधानी है। यानी अब बात ईरान की कट्टरपंथी सरकार के काबू से बाहर निकल चुकी है। ये एक ऐसे मोड़ पर पहुंच चुकी है जहां पर जो आंदोलनकारी है महिलाओं के अधिकारों के लिए जो काम कर रहे हैं, वो पीछे मुड़कर देखने वाले नहीं है। या तो अब ईरान की कट्टरपंथी सरकार को जाना पड़ेगा या फिर महिलाओं के अधिकारों के लिए उनको कम से कम झुकना पड़ेगा। दोनों ही सूरत में ये ईरानियन इस्लामिक कट्टरपंथी सरकार की एक बड़ी हार साबित होगी। लोगों ने तय कर लिया है, वो अपने अधिकार लेकर आएंगे। बहरहाल आगे आगे क्या होगा देखते रहिए, हम आप तक तमाम खबरें लेकर आते रहेंगे। नमस्कार।